सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में सीखेंगे cp plus dvr का पासवर्ड कैसे चेंज करते हैं। तो आईपी फाइंडर आपके Computer में इंस्टॉल होना चाहिए। तो आईपी यहाँ हमारी दिख गई है, 100 की सीरीज में है, तो हम अपने Computer में 100 की सीरीज में आईपी असाइन कर लेंगे और फिर हम लॉगिन करेंगे। आपका अगर dvr इंटरनेट से कनेक्ट है तो उसी इंटरनेट से हम कनेक्ट हो जाएंगे, तब भी आईपी आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे आईपी आपकी जो है 100 की सीरीज में पहले से असाइन है। अब हमें ब्राउज़र को ही ओपन करना है सिंपली, तो हम माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन कर ले रहे हैं और यहाँ पे हम आईपी टाइप करेंगे 192.168.100.100, क्योंकि 100.100 हमारी dvr की आईपी है। और यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड आपको पता होना चाहिए। पासवर्ड cctv इंस्टॉलर आपको बता देगा। लॉगिन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे मैनेज में क्लिक करेंगे। उसके बाद देखेंगे अकाउंट, अकाउंट आप पे आप क्लिक करेंगे, फिर मोड एडिट पे क्लिक कर लेंगे और अगर नया यूज़र बनाना तो ऐड यूज़र पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे, ऐसा विंडो आपको मिल रहा है, ग्रुप एडमिन में है और मॉडिफाई पासवर्ड वाले बॉक्स पे आप मार्क करेंगे, चेक करेंगे और यहाँ पे आपको जूम माइनस में कर देना है 75 और यहाँ पे आपको ओल्ड पासवर्ड डालना पड़ेगा जिस पासवर्ड से आपने लॉगिन किया है। फिर यहाँ पे नया पासवर्ड जो चाहें आप बना सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका dvr कहीं से देखा जा रहा ऑनलाइन तो आप चेंज कर देंगे पासवर्ड यहाँ से, एकदम सिंपल तरीका है। और ईमेल एड्रेस डाल देंगे कि अगर पासवर्ड भूल भी जाते हैं तो आप ईमेल के थ्रू पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। तो फटाफट मैं यहाँ पर जीमेल डाल करके सेव करूँगा। उसके बाद मैं करूँगा लॉग आउट और ओके करूँगा। यहाँ पर फिर से मैं लॉगिन करके देखूँगा, यहाँ पे पासवर्ड डालूंगा जो मैंने नया पासवर्ड बनाया है। तो हमारा ये जो dvr है ओपन हो गया है। आई होप कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।